हेलो गाइस, आपको क्या पता कि चैनल डिलीट होने का दर्द क्या होता है। मेरे भाई 2113 सब्सक्राइबर होने के बाद एक झटके में, एक सेकंड में चैनल डिलीट हो गया, जो कि मैंने सोचा भी नहीं था कि कभी ऐसा होगा, क्योंकि मैंने आज तक कोई भी उस चैनल पर एक भी मिस्टेक नहीं करी। उसके बाद भी कुछ पता नहीं youtube क्या सोचता है, क्या करता है, कब किसके साथ क्या कर दे, बस एक पल में चैनल डिलीट हो गया। क्या हुआ कि मैं 18 तारीख की बात है, 18 जून की, मैंने एक वीडियो अपलोड किया। जब मैंने लैपटॉप से अपलोड किया तो अपलोड करने के बाद अनलिस्टेड में सेव किया, अनलिस्टेड से थंबनेल वगैरह लगा के भाई उसे कर दिया पब्लिक। पब्लिक करने के बाद मुझे ध्यान आया कि मैं इसमें हैशटैग लगाना भूल गया हूँ। तो हैशटैग जो मैं लगाता हूँ हैश vishaljikikhoj, तो उसमें दिखाता है कितने वीडियोज़ में यूज़ हो रहा है और कितने चैनल्स इसको यूज़ कर रहे हैं। तो जब मैं उसमें सर्च कर रहा हूँ, जनरली क्या होता है, मैं हैश लगा के जैसे ही एक दो अक्षर लिखता हूँ तो मेरा हैशटैग ऑटोमेटिकली डिस्प्ले हो जाता है और नीचे दिखाता है कितने चैनल यूज़ कर रहे हैं और कितने वीडियोज़ में ये यूज़ हुआ है। तो भाई मुझे अपना हैशटैग मिल ही नहीं रहा था, मतलब जैसे गायब हो गया सब कुछ, डिलीट, नथिंग एल्स। तो इतना होने के बाद जैसे ही मैंने वीडियो जब नहीं मिला तो मैंने फिर भी टाइप करके लिख दिया, और जब अगेन सेव किया तो सेव करते ही ये मैसेज आ गया साइन इन। अब साइन इन आ गया तो मैं भाई सोचने लगा, मैंने यार पता नहीं क्या हुआ है, हो सकता है कि मेरा नेटवर्क सही ना हो। फिर मैंने लैपटॉप के बजाय मोबाइल में चेक किया, वाई टी स्टूडियो में चेक किया। जब वाई टी स्टूडियो में चेक किया वहाँ से भी मेरा चैनल गायब, सब कुछ गायब। तो मैं बड़ा मतलब स्तब्ध, मैं कहूँ ऐसा क्या हो गया, मतलब मुझे समझ ही नहीं आया, क्योंकि ये भाई फर्स्ट टाइम हुआ था, ऐसा थोड़ी है कि रोज़ रोज़ चैनल डिलीट हो रहा हो, रोज़ हम बना रहे हों। और यार मेरे लगभग पचहत्तर डॉलर हो गए थे, पेमेंट आने वाली थी, और मेरे 2113 सब्सक्राइबर थे, मैंने भी करीब 300 से ऊपर वीडियोस डाल दिए थे, ना तो चैनल मिल रहा है ना कोई वीडियो मिल रहा है। तो मुझे मतलब बड़ा ख़राब लगा, तब तक मुझे पता भी नहीं था कि मेरा चैनल डिलीट हो गया है। फिर क्या हुआ, मैं फ़ोन देखता हूँ तो फ़ोन में मुझे एक ईमेल आता है, तो वो ईमेल मैं आपको पढ़ के बताता हूँ उसमें क्या लिखा हुआ था। ये देखिए, 3 डेज एगो जो टाइम आ रहा है, यहाँ पर जो मुझे ईमेल आता है ये रात को 9 बजे, 18 जून को रात को 9 बजे, जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। तो इस ईमेल में क्या लिखा हुआ था, hi vishaljikikhoj, we have reviewed your channel and found some repeated violence our spam deceptive practices and scam policies. Because of this we have removed your channel from YouTube. We know this probably we are upsetting news, but it's our job to make sure that YouTube is safe place for all. तो इस टाइप से करके इन्होंने बता दिया। फिर नीचे ये क्या लिखा है इन्होंने, यहाँ पर इन्होंने लिखा है what policy says, content that promotes spam, scam और other deceptive practice is not allowed on YouTube. ये इन्होंने अपनी पॉलिसी में लिखा है। तो लर्न मोर भी आ रहा है, इसे आगे भी पढ़ सकते हैं पढ़ना चाहें तो। उसके बाद इन्होंने आगे यहाँ पर देखिए नीचे दिया what you can do next, आप आगे क्या कर सकते हैं। तो इसमें लिखा है YouTube community guideline, appeal here, make sure the fill that appeal form and completely. तो भाई यहाँ पर इन्होंने मेरे चैनल का एक यूआरएल दे दिया है। मैंने कई लोगों से सुना है कि कई बार यूआरएल नहीं भी आता है, तो भाई ये है यूआरएल मेरे चैनल का। अब मैं चैनल से तो हाथ धो बैठा था भाई, ऐसे में हर कोई परेशान हो जाता है, मैं भी परेशान हो गया। अब परेशान होकर क्या हुआ, मैंने भाई साहब इंस्टाग्राम पे दुनिया भर के मैसेजेस कर डाले। अब ये देखो किस किस को मैसेज किए, ये देखिए टेक्निकल इसरार, ये टेक्निकल योगी, देव साहनी, मनोज डे, इन सभी को मैसेज किए, लेकिन किसी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। सबको मैसेज डाले, वॉइस भी डाली, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये देखिए मैंने वॉइस मैसेज भी इन्हें डाला,
हेलो टेक्निकल इसरार सर, मैंने अभी आप
ठीक है। तो इस टाइप से मैंने इन्हें मैसेज डाला। इसके अलावा आप देखेंगे मैंने योगी योगेंद्र, ये इन्हें पहले इनवाइट करना पड़ता है, ये ऐसा नहीं है कि इन्हें डायरेक्ट आप मैसेज भेज लो। तो इन्हें मैसेज भेजा, hi sir please help me, आज मेरा YouTube चैनल डिलीट हो गया, लेकिन भाई किसी ने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, किसी ने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। उसके बाद मैंने कुछ youtube पर वीडियोस देखे, तो ये मैंने दिखाई दिए, देव साहनी को भी भेजा, इन्हें भी मैंने वॉइस मैसेज भेजा, देखिए, और लिख के सारी फ़ोटो भी लगा के भेजे,
सर मेरा YouTube चैनल डिलीट हो गया, चैनल का नाम था विशाल जी।
ठीक है। तो इस टाइप से मैंने सभी को, इन चारों को मैसेज भेजे। ये जितने भी आप देख रहे हैं इंस्टाग्राम पे, ये टेक्निक, ये टेक्निकल इसरार, योगी योगेंद्र, देव साहनी और मनोज दे। तो भाई साहब इनमें से किसी ने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। फिर उसके बाद मैंने उसके बाद मैंने जो है इसका मैसेज किया, एक मेरा फ्रेंड है, उसका नाम है, उसका भी एक YouTube चैनल है rajnishprajapatiofficial, तो उसका व्हाट्सएप नंबर था, मैंने उससे व्हाट्सएप पे कुछ मैसेजेस डाले, कुछ वो बोला कुछ मुझे स्क्रीनशॉट दो, वो दो। तो भाई साहब मैंने बड़ा ढूंढा, मुझे चैनल का स्क्रीनशॉट नहीं मिला कि वाई टी स्टूडियो का उसको, तो मतलब वाई टी स्टूडियो वगैरह का। तो फिर मैंने देखा मेरे किसी एक वीडियो में मैंने जहाँ डिस्प्ले किया था वहाँ मैंने किसी ऐप से उस पार्ट का स्क्रीनशॉट निकाल के भाई को भेजा, तब उसने फिर उसके ऊपर एक वीडियो बनाया। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अब ये तो आपने मेल देख ही लिया, अब इसके बाद क्या करते हैं, मैंने क्या किया, मैंने जो वीडियोज़ देखे उससे मुझे पता चला कि मुझे इसमें अपील कैसे करनी है, सात दिन के अंदर अपील करनी होती है। लेकिन भाई साहब आप विश्वास मानिए कि मैं इतना उस समय मतलब ये हो गया था कि यार मैं कैसे ये करूँगा, ये तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई। मतलब पूरी रात मुझे नींद नहीं आई, मैंने बहुत सारे वीडियो देखे, सारे क्रिएटर्स को मैसेज किए, लेकिन ये जितने बड़े बड़े क्रिएटर हैं किसी ने कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दिया। और मैंने देखा उस समय मतलब मुझे कुछ लोगों के वो भी आए, व्हाट्सएप आए, तो वो लोग कहते हैं आपका वीडियो सिर्फ दो व्यू के बाद, ये मैं देख रहा था सेकंड व्यू चल रहा था, उसके बाद अब ये दिख ही नहीं रहा है, youtube से गायब हो गया, कोई कह रहा है चैनल डिलीट हो गया क्या। तो भाई साहब मैं आपको बताऊं, मुझे चैनल डिलीट होने की मतलब ये इतनी बड़ी दिक्कत नहीं थी कि मेरा पचहत्तर डॉलर फंस गया या मैं दोबारा इतना सब्सक्राइबर गेन कैसे करूंगा। सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि अब मैं लोगों को क्या बताऊंगा, जो लोग लोग मजाक उड़ाएंगे भाई ऑफिस में यहाँ वहाँ कि यार youtube कैसा चल रहा है, कितने सब्सक्राइबर हो गए, अच्छा अब फिर से क्राइटेरिया कंप्लीट करोगे, अच्छा नया बनाया है, एक हज़ार सब्सक्राइबर करने हैं, अच्छा चार हज़ार घंटे भी करना है। मुझे ये बात कचोट रही थी और कचोट रही थी अब नए चैनल रखूँगा तो नाम क्या रखूँगा। बहुत सारे वीडियोज़ में सुना कि आप दूसरे नंबर से, दूसरी ईमेल से और दूसरे फ़ोन में ही बनाओगे, मतलब क्या बोलते हैं अपना नया चैनल, और आप उसी फ़ोन में अगर बनाते हो या उसी पुराने फ़ोन से हैंडल करते हो तो कम से कम तीन महीने का वेट करना पड़ेगा। तो ये सारे विचार दिमाग में घूम रहे थे, पूरी रात सोचता रहा, ढंग से नींद नहीं आई। लेकिन मैंने एक काम किया, रात को ही उसमें एक अपील डाली। अब अपील में क्या लिखते हैं वो ये मैं स्क्रीनशॉट यहाँ लगा दूंगा, आप उसे पढ़ सकते हैं, लेकिन डिट्टो वैसा का वैसा नहीं लिखना, उसमें कुछ लाइन ऐड करनी पड़ती है, चाहे कॉमा फुल स्टॉप कुछ लगाओ, नहीं तो कुछ लाइन ऐड करो। तो मैंने भाई साहब उसमें जो है जो ऐड किया, मैंने उसमें एक लाइन और ऐड कर दी थी, this is my original content, I never use reuse content and copy anyone, so please review my channel again and return me my channel.
और बाकी सब जो पैटर्न होता है जो मैं स्क्रीनशॉट में आपको लगा दूंगा, आप पढ़ सकते हैं, वही सारी चीज़ें लिखी हुई थी, सिर्फ इतना जो है मैंने अपनी तरफ से ऐड कर दिया। तो आप भी कभी अगर अपील डालें तो कुछ ना कुछ ऐड ज़रूर करें। अब मैं ये सोच रहा था जब मैंने कोई गलती नहीं की है तो मेरा चैनल डिलीट हुआ क्यों। तो भाई अब मैं आगे बताता हूँ मैंने क्या किया। एक अपील का फॉर्म होता है, मैं देखिए स्क्रीनशॉट तो नहीं उसका बना पाया, लेकिन मैं आपको कुछ ये दिखा देता हूँ। तो देखिए मैं जैसे ये मेल आ गया जो कि आपने देखा, तो इस मेल में जो ये नीचे यहाँ लिखा था ना, ये देखिए इस मेल में ये इन्होंने ये तो यूआरएल दिया था, ये देखिए ये तो यूआरएल दिया था इस मेल में, और यहाँ पर ये अपील हियर का एक ऑप्शन दिया था। तो ये यूआरएल हमें कर लेना होता है कॉपी, ऐसे करेंगे, सॉरी ऐसे करेंगे, दबा के रखेंगे तो ये कॉपी यूआरएल आता है। तो ये कॉपी यूआरएल कर लें, ये कॉपी हो चुका है। और उसके बाद ये जो अपील हियर है, यहाँ पर हियर पे क्लिक करेंगे। जब हियर पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए एक फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म में क्या होता है, यहाँ पर अपना फुल नेम जो डॉक्यूमेंट्स में है, पासपोर्ट में, आधार में, या और भी जो चीज़ें आप मतलब जो आपका रियल नेम है, और यहाँ पर एक ईमेल आईडी डालनी होती है। यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डाल दें जो चैनल की है, और यहाँ पर चैनल वाली ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं, या कोई और आप चाहते हैं कम्युनिकेशन के लिए तो वो भी डाल सकते हैं। वैसे मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ पर अपने चैनल वाली ईमेल आईडी ही डालें यहाँ पर। उसके बाद क्या होता है, इसमें नीचे ये होता है यूआरएल पेस्ट करने का, जो हमने यूआरएल कॉपी किया था वो यहाँ पर पेस्ट करना होता है। तो पेस्ट करने के लिए ऐसे दबाया और ऐसे पेस्ट कर सकते हैं, ये ये यूआरएल पेस्ट हो गया है। उसके बाद यहाँ पर आता है इस कॉलम में, यहाँ पर हमें अपना टॉपिक लिखना होता है, जो हमने मतलब अपील में लिखना क्या है, जो मैंने बताया स्क्रीनशॉट लगाया था जिसमें मैंने कहा था कुछ वर्ड अपनी तरफ से ऐड कर देना। इसके बाद ये प्रोटेक्टेड बाई रिकैप्चा है, यहाँ से सबमिट करना होता है। तो मैं तो ऑलरेडी अपील कर चुका हूँ तो सबमिट करके नहीं दिखाऊंगा। तो उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, जब मैंने ये अपील कर दी, फिर मेरे पास एक मैसेज आता है उसी दिन 9 बजे मेरे पास पहला मेल आया था। उसके बाद जब मैंने अपील कर दी, यहाँ पर टाइम क्यों नहीं दिखा रहा है, 3 डेज एगो, पता नहीं जो भी है, मतलब 11 बजे के आसपास मैंने जब अपील की तो मेरे पास जो आया था वो ये लिखकर मैसेज आया था, thank you for contacting about the restoring access to your Google account, Google will review your appeal as soon as possible, most request take 2 business days to review, but some might take longer, you may be able to download your data from some video, uh, some Google services that get started sign in your channel. If your account is eligible you will see the link download data. ये मैसेज आ गया रात को ही, जब मैंने करीब 11 बजे, 9 बजे चैनल डिलीट हुआ 18 जून को, 11 बजे तक मैंने इस पर अपील कर दी। उसके बाद मेरे पास ये मेल आया। फिर मैं नेक्स्ट डे जब उसके बाद अगले दिन ग्यारह साढ़े ग्यारह पर मैं अपने फ़ोन को एक बार चेक करता हूँ, उसमें ईमेल पड़ा होता है। जब मैं वो ईमेल पढ़ता हूँ तो मैं देखता हूँ कि यहाँ पर एक मैसेज आया, ये देखिए 2 डेज़ एगो है, यहाँ टाइम भी आ रहा है ग्यारह बज के तेरह मिनट, ये देखिए उन्नीस जून, उन्नीस जून, ये देखिए ग्यारह बज के तेरह मिनट आ रहा है टाइम। तो इस मैसेज में क्या लिखा था, hi vishaljikikhoj, we have reviewed your appeal for the following channel name vishaljikikhoj, after taking another look we can confirm that you that your channel does not violate our community guideline. ठीक है, thanks for your patience while we reviewed the appeal. Our goal is to make the content does not violate community guideline so that YouTube can be safe place for all, and sometimes we make mistake trying to get it right. We are sorry for any frustration of our mistake caused you and your and we appreciate you letting us know. तो भाई साहब मतलब youtube ने हमारा चैनल हमें लौटा दिया। उसके बाद मैं जैसे ही वाई टी स्टूडियो खोलता हूँ तो मुझे अपना चैनल ओपन मिलता है, सब कुछ ठीक ठाक है। तो भाई साहब मतलब जब चैनल उड़ता है तो ये समझ लो सांसें अटक जाती हैं। मैं भी मतलब परेशान तो हुआ था, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं हुआ था, क्योंकि मैं मतलब youtube पार्ट टाइम करता हूँ। तो एक सजेशन है, जो लोग youtube को फुल टाइम करते हैं तो भाई वो दो या तीन चैनल बना के रखें, क्योंकि पता नहीं youtube को कब गुस्सा आए कब उड़ा दे। कई बार वो अपनी गलतियों से उड़ाता है, कई बार हमारी गलतियाँ हो जाती हैं। कम्युनिटी गाइडलाइन बहुत सारी हैं, लेकिन इनके सारे क्लॉज एक एक मतलब अच्छे से एक्सप्लेन्ड नहीं है। जैसे आईएसओ और इन सब चीज़ों के रूल होते हैं ना, बीएससी के, आईएसओ के, बहुत सारे इंडस्ट्रियल, बहुत सी चीज़ों के, जिसमें लोग रूल एसओपीज तो बहुत बनाते हैं, लेकिन पॉइंट वाइज इतना स्पेसिफिक नहीं होता है किसके अगेंस्ट कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए। सेम वे youtube में जितनी पॉलिसीज़ हैं, जितनी कम्युनिटी गाइडलाइन है, मतलब उनका बताया तो है लेकिन इतना स्पेसिफिक नहीं बताया है कि आप ठीक से समझ सकें कि कौन सी मिस्टेक करनी है और कौन सी नहीं। मोटा मोटा हम लोग काम तो ठीक करते हैं, लेकिन किस्मत का कुछ पता नहीं है कि youtube हमारा चैनल कब उड़ा दे। और भाई उड़ा देगा तो जो youtube से ही मतलब जिसका घर चल रहा है उसके ऊपर भाई बहुत दिक्कत आएगी। तो इसलिए या तो youtube करो पार्ट टाइम, और या फिर जो है youtube के दो तीन चैनल रखो, जिससे एक डिलीट भी हो जाए तो दूसरे चैनल से आप अर्न करते रहें। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो एक लाइक, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए मैं आगे भी लाता रहूं और आपको सबसे पहले मिलते रहें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।